शिर्मत भागवत कीता अत्थ एकादशो अध्याई अर्जुन बोले मुझ पर अंग्रे करने के लिए आपने जो पुरम गोपनिय अध्यातम विश्यक वचन अर्थात अपदेश कहा उससे मेरा ये अज्यान नस्ट हो गया क्योंकि हे कमल नेत्र मैंने आपसे भूतों की उत्वत्ति और पदले विस्तार पुरक सुने हैं तो था आपकी अविनाशी महिमा भी सुनी है हे परमेश्वर आप अपने को जैसा कहते हैं ये ठीक ऐसा ही है प्रंतु हे पुरिशोतम आपके ज्यान एश्वर ये शक्ती बाल वीरे और तेश से युक्त एश्वर रूप को मैं परतेक्ष देखना चाता हूँ हे प्रभू यदि मेरे द्वरा आपका वे रूप देखा जाना शक्के है ऐसा आप मानते हैं तो हे ये युगेश्वर उस अविनाशी सवरू का मुझे दर्शन कराईए तो भगवान जी बोले हे पार्थ आप तो मेरे सैंकडों हजारों नाना परकार के तथा नाना वरन त हे भरतवंची अर्जुन मोझ में अदित्यों को अर्थात अदिती के द्वादश वुत्रों को आठ वसुन को एक अदश रुद्रों को दोनों अश्वनी कमारों को और उन्चास मरदगनों को देख तथा और भी बहुत से पहले ना देखे हुए आश्चेर में रूपों को देख हे अर्जुन आब इस मेरे शीर में एक जगा स्थित चराचार सहीत संपूर जगत को देख तथा और भी जो कुछ देखना चाता है सो देख प्रन्तु मुझको तुम इन अपने प्राकित नेत्रों दोरा देखनाय में निसंदे समर्थ नहीं है इसी से मैं तजे दिव अर्थात आलो की चक्षु देता हूं उससे तुम मेरे इश्वरी योग शक्ती को देख संजे बोले हे राजन महायोग इश्वर और सब पापों के नाश करने वाले भगवान ने इस परकार कहकर उसके पश्चात अर्जुन को परम इश्वर योक्त दिव्य सरूप दिखला अनेक मुख और नेत्रों से योक्त अनेक अधुद दर्शनों वाले बाउस से दिव्य भूशनों से योक्त और बाउस से दिव्य शेष्ट्रों को हाथों में उठाए हुए दिव्य माला और वस्त्रों को धारं किये हुए और दिव्य गंद का सारे शीर में लेप किये और सब और मुख किये हुए विराठ सवरू परमदेव परमेश्यर को अर्जुन ने देखा आकाश में हजार सुर्यों के एक साथ हुदे होने से उत्पन जो परकाश हो वे भी उस विश्यरू परमात्मा के परकाश के सद्रिश्य कदाचि थी हो पांडो पृत्र अर्जुन ने उस समे अनेक परकार सेवी भक्त अर्थात प्रथक प्रथक संपूरन जगत को देवों के देव शिर किश भगवान जी के उस श्रीर में एक चिका स्थित देखा उसके नंतर वे अश्चेर से चकित और पुलकित श्रीर अरजुन परकाश में विश्यरूप परमात्मा को श्रदा भक्ती सहीद सिर से परनाम करके हाद जोड़ के बोला अर्जुन बोले ही देव मैं आपके शिर में संपूरन देवों को तथा अनेक भूतों के समधायों को कमल के आसन पर बिराजित ब्रह्मा को महादेव को और संपूरन डिश्यों को तथा दिवे सर्पों को देखता हूँ हे संपरन विश्य के स्वामिन आपको नेक भुजा, पेट, मुख और नेत्रों से योक्त तथा सब और से अनंत रूप वाला देखता हूँ हे विश्य रूप मैं आपके ना अंत को देखता हूँ ना मध्य को और ना आदी को ही आपको मैं मुकट योक्त, गदा योक्त, चक्र योक्त तथा सब और से परकाश्मान तेज के पुंज, प्रजलित अगनी और सूरे के सद्रिश जोती योक्त, कठितनता से देखने जाने योग्य और सब और से अप्रमे सवरूप देखता हूँ आप ही जाने योग्य परम अक्षर, अथात पर भ्रम परमात्वा हैं, आप ही इस जगत के परम आश्रे हैं, आप ही अनादी धर्म के रक्षक हैं, और आप ही अविनाशी सनातन प्रोशे ऐसा मेरा मत्ध है आपको आदी अंत और मद्ध से रहित, अनन्त सामर्थ से युक्त, अनन्त भुजा वाले, चंद्र सुरी रुप नेत्रों वाले, प्रचुरित अगनी रुप मुख वाले, और अपने तेज से इस जगत को संतप्ट करते हुए देखता हूँ हे महात्मन, ये सर्ग और पित्थी के बीच का संपुरन आकाश, तथा सब दिशाएं, एक आप से ही परिपूर्ण हैं, तथा आपके इस आलोकिक और भ्यंकर रूप को देखकर, तीनों लोग अथी विथा को प्राप्त हो रहे हैं वेही देताओं के समूँ आप में प्रवीश करते हैं और कुछ भैबीत होकर हाथ जोड़े आपके नाम और गुनों का उच्चारन करते हैं और महिस्जी और सिद्धों के संप्दाए कल्यान हो ऐसा केकर उत्तम उत्तम स्तुत्र द्वरा आपकी स्तुती करते हैं जो क्यारा रुद्र और बारा अधित्य तथा आठ वसू साध्यगान विश्यदेव अश्निकमार तथा मरुदगान और पित्रों का संप्दाई तथा गंदर्व यक्षि राक्षिश और सिद्धों के संप्दाई हैं वे सब ही विश्मित होकर आपको देखते हैं हे महाबाहो आपके बहुत मुख और नित्रों वाले बहुत हाथ जंगा और पैरों वाले बहुत उद्रों वाले और बहुत सी दाड़ों के करल अध्यंद विक्राल महान रूप को देकर सब लोग व्याकुल हो रहे हैं तथा मैं भी व्याकुल हो रहा हूं क्योंकि हे विश्णों आकाश को शपर्ष करने वाले दैदिप्यमान अनेक वर्नों से युक्त तदा फिलाए हुए मुख और परकाश मान विशाल नित्रों से युक्त आपको देखकर भाईवी तंते करनवाला मैं धीरज और शांती नहीं पाता हूँ दाड़ों के कारन वे क्राल और परले काल की अगने के समान प्रजलित आपके मुखों को देखकर मैं दिशाओं को नहीं जानता हूँ और सुख भी नहीं पाता हूँ इसलिए हे दिवेश हे जगन निवास आप पर सन्न हो वे सभी धृत आश्ट के पुत्र राजाओं के समधा सहित आप में परवेश का रही हैं और भीशम पिता में द्रोना चारे तथावे करन और हमारे पक्ष के वी परधानियो दाओं के सहित सब के सब आपके दाड़ों के कारन विक्राल विहानक मुखों में बड़े वेक से दोड़ते हुए परवेश का रही हैं और कई एक चूर समुद्र के ही सम्मुख दोड़ते हैं, अर्थात समुद्र में प्रवेश करते हैं, वैसे ही वे नर लोग के वीर भी आपके प्रजलित मुखों में प्रवेश कर रहे हैं। ग्रास करते हुए सब बोर से बार बार चाट रहे हैं। मैं लोगों का नाश करने वाला बड़ा हुआ महाकाल हूँ, इस समें इन लोगों को नश्ट करने के लिए प्रवित्वा हूँ। इसने जो प्रती पक्षियों की सैना में स्थित योदा लोग हैं, वे सब तेरे बिना भी नहीं रहेंगे। अर्थात तेरे युद्धन ना करने पर भी इन सब का नाश हो जाएगा। अतैव तु उठ यश प्राप्त कर और शत्रों को जीत कर दंधानने से संपन राज्य को भोग। ये सब शूरवीर पहले ही से मेरे ही द्वारा मारे हुए हैं। ये सब ये साचिन तू तो केवन निमत मात्र बंजा। द्रोनाचारे और भीशंपिता में तथा जैदरत और करन तथा और वी बाउस से मेरे द्वारा मारे हुए शूरवीर योधां को तू मार। भै मत कर। निसंदे तू युद्ध में वैरियो को जितेगा। इस लिए युद्ध कर। संजे बोले केशव भगवान के इस वचन को सुनकर मुकट धारी अरजुन हाज जोड़कर कामता हुआ नमशकार करके फिर भी अत्याद भैभीत होकर परनाम करके भगवान शिरिकिष के प्रतिकत गदवाने में बोला। अरजन बोले हे अंतर यामिन ये योगे ही कि आपके नाम गुनर पर भाव के कीतन से जिगत अती हर्शित हो रहा है और अन्रा को भी प्राप्त हो रहा है तो था भैभीत राक्षिश लोग दिशाओं में भाग रहे हैं और सब सिद्दगनों के समदाएं नमशकार कर रहे है हे महात्मन भ्रह्मा के भी आदि करता और सबसे बड़े आपके ही ये कैसे नमशकार ना करें क्योंकि हे नन्त हे दिवेश हे जगन निवास जो सत्त सत्त और उससे परे अक्षर अर्थात सचीदा नंद घन भ्रह्म हैं वे आप ही है आप आदी देवर सनातन प्रोश हैं आप इस जगत के परम आश्रे और जानने वाले और जानने योग्य परम धाम हैं हे नंत रोप आपके इस सब जगत व्यावत अर्थात परिपोर्न हैं आप वायू यम्राज अगनी वरुन चंद्रमा प्रजा के सामी भ्रह्मा और भ्रह्मा के भी पिता हैं आपके लिए हज आपके लिए आगे से और पीछे से भी नमशकार है सरवात्मन, आपके लिए सब और से ही नमशकार हो, क्योंकि अनन्त वहाँ प्रवकरम चाले, आप सब संसार को व्याप्त किये हैं, इससे आप इस सर्वरूप हैं, आपके इस प्रभाव को ना जानते हुए आप मेरे सखा है ऐसा मानकर प्रेम से, अथवा प्रमाद से, भी मैंने हे क्रिष्न, हे यादव, हे सखे, इस प्रकार जो कुछ बिना सोचे समझे हठात कहा है, और हे अच्युत, आप जो मेरे द्वरा विनोद के लिए विहार, शिया, आसन और भोजन आदि में अकेलित, अथवा, उन अप्रमेश सवरो पर्थाद अच्चिंत प्रभावाले आप से मैं शमा करवाता हूँ, आप इस चराचर जगत के पिता और सबसे बड़े गुरू एम अति पूजनी हैं, हे अनपंप्रभावाले, तीनों लोकों में आपके समान भी दूसरा कोई नहीं है, फिर अधिक तो क कैसे हो सकता है, अतर हे प्रभू, मैं शीर को बढ़ी भांती चलों में निवेदित कर, परनाम करके स्तुति करने योग्य आप इशर को परसन होने के लिए प्राथना करता हूँ, हे देव, पिता जैसे पुत्र के, सखा जैसे सखा के, और पती जैसे प्रित्मा पत्री के परशी तो रहा हूँ, और मेरा मन भेसयती व्याकुल हो भी हो रहा है, इसलिए आप उस अपने चतर्भुज विश्नु रूप को ही मुझे दिखाईए, हे दिवेश, हे जगनिवास परसन्न होईए, मैं वैसे ही आपको मुकट धारन किये हुए तथा गदा और चक्र हाथ म दिए हुए देखना चाता हूँ, इसलिए हे विश्य सरूप, हे सस्त्रभाहु, आप उसी चतर्भुज रूप से प्रगट होईए, श्री भगवान जी बोले हे अर्जुन, अनुगरे पूरक मैंने अपनी योग शक्ती के प्रभाव से, ये मेरा प्रम तेजों में सब का आ आदी और सीमा रहित विराठ रूप तुझको दिखलाया है, जिसे तेरे अत्रिक्त दूसरे किसी ने पहले नहीं देखा था, हे अर्जुन, मनुश्य लोक में इस परकार विश्य रूप वाला मैं, ना वेद और यग्यों के अध्यन से, ना दान से, ना क्रियां से, और ना अगर तबह से ही तेरे अत्रिक्त दूसरे के द्वरा देखा जा सकता है, मेरे इस परकार के इस विक्राल रूप को देखकर तुझको व्याकुलता नहीं होनी चाहिए, और मोड भाव भी नहीं होना चाहिए, तो भय रहित और प्रिति युक्त मन वाला होकर, उसी मेरे इस गदा पदम युक्त चतर बुजरूप को फिर देख, संजे बोले, मौसदे भगवान ने अरजुन के प्रति इस परकार कहकर फिर वैसे ही अपने चतर बुजरूप को दिखलाया, और फिर महात्मा शिरिकिष्ट ने सुम्य मूर्ती होकर इस भैभीत अरजुन को धीरज दि आपके इस अती शान्त मनुश्य रूप को देखकर आप मैं स्थिर चित हो गया हूँ, और अपने सभाव की स्थिति को प्राप्त हो गया हूँ, श्री बगवान जी बोले, मेरा जो चतर बुजरूप तुमने देखा है, ये है, सो दुर दर्श है, अर्थात इसके दर्शन बड़े ही दुर्लब हैं, देता भी सदा इस रूप के दर्शन की आकांशा करते रहते हैं, जिस परकार तुमने मुझ को देखा है, इस परकार चतर बुजरूप वाला, मैं ना विदों से, ना तपसे, ना दान से, और ना यग्य से ही देखा जा सकता हूँ, प्रंतु हे प भाव से प्राप्त होने के लिए भी शक्य हूँ, है अर्जुन, जो प्रुश केवल मेरे ही लिए संपुरन करतवे कर्मा को करने वाला है, मेरे प्राएन है, मेरा भक्त है, आसकती रहित है, और संपुरन भूत प्राणियों में वैर भाव से रहित है, वेह अनन्य अभक्ती युक्ति प्रोश मुझको ही प्राप्त होता है इस परकार से एकादश अध्याई परिपोर्ण